Hello my dear students, this is doctor Akanksha Agarwal, आपकी गुरुमा। आइए podcast सीरीज के नेक्स्ट अमेजिंग सेशन को आज हम पढ़ते हैं, जहां पर हम transport in plants चैप्टर को डिस्कस करेंगे, रिवाइज करेंगे और बढ़िया तरह से रिवाइज करेंगे। Transport in plants स्टूडेंट्स को बड़ा गड़बड़ लगता है क्योंकि यहाँ पे थोड़ी सी मैथ्स आ जाती है और बायो वालों का थोड़ा सा मैथ्स में हाथ खिंचा होता है। Osmotic pressure, osmotic potential, solute potential, water potential, turgor pressure, ये सब दिमाग में चक्कर गिननी बन जाते हैं। आइए आज हम इस चैप्टर को मजेदार तरीके से सब कुछ अपनी टिप्स पर पढ़ते हैं, जहां से एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। सबसे पहले स्टूडेंट्स हम बात कर रहे हैं PLANTS में ट्रांसपोर्ट की। पहले देखते हैं कि PLANTS में ट्रांसपोर्ट क्या होगा और कैसे होगा। समझिए, PLANTS की अगर मैं बात करूं तो ट्रांसपोर्ट इसमें क्या-क्या होना है। Number one water, number two minerals, number three खाना, फूड, या आप ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स बोल सकते हो जो सुक्रोज के फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है या अदर शुगर्स, पर ये घोल बन के होता है तो थोड़ा सा पानी भी हो जाता है मिक्स इसमें। Now hormones, ध्यान से सुनिएगा, वाटर जाइलम के थ्रू होगा यूनिडायरेक्शनली, यानी मिट्टी से रूट पानी एब्जॉर्ब करेगी और अपवर्ड मूवमेंट होगा always. Number two organic nutrients यानी food, sucrose and other sugars, bidirectional या मल्टी डायरेक्शनल होगा फ्लोएम के थ्रू। ये मैं आज थोड़ी देर में एक्सप्लेन करूंगी क्यों। सो जल यानी जाइलम, जल यानी जल, पानी, और फ से फूड और फ से फ्लोएम, फूड के फ्लोएम के through food. Plant growth hormones जो हैं यानी PGR, plant growth regulators hormones, ये जाइलम फ्लोएम दोनों से जाते हैं। ये इस चैप्टर में अलग-अलग जगह अलग-अलग बात लिखी है, पर होता यूनिडायरेक्शनल ही है, यानी जो हार्मोन जहां फॉर्म हुआ है वहां से जहां जरूरत है पोलराइज्ड मैनर में यूनिडायरेक्शनली फ्लो करते हैं, but by both xylem and phloem. Minerals का बड़ा चक्कर है भाई, हम तो बचपन से पढ़ते आए कि पेड़ हमेशा बिस्लरी का पानी पीते हैं, मिनरल वाटर यानी वाटर के साथ मिनरल जाइलम से जाता है, ये बिल्कुल सच बात है। लेकिन कुछ मिनरल्स फ्लोएम के थ्रू भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, ये सब एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। मैं आपको अलग-अलग जगह जो लिखा है उसको एक साथ करके बता रही हूं। तो मैंने आपसे क्या कहा कि वाटर जाइलम से, सुक्रोज, शुगर्स यानी ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स यानी फूड फ्लोएम से, plant growth hormone phloem xylem दोनों से, और मिनरल्स भी फ्लोएम जाइलम दोनों से। Now water unidirectional root से अपवर्ड, फ्लोएम के थ्रू खाना मल्टी डायरेक्शनल या by directional, plant growth hormones भी यूनिडायरेक्शनल पोलराइज्ड वे में। और मिनरल्स की बात अब सुनिएगा, मिनरल्स भी जाइलम के थ्रू यूनिडायरेक्शनल ही जाएंगे स्टूडेंट्स, लेकिन हम हमेशा क्या सोचते हैं कि इनऑर्गेनिक मिनरल जाइलम से जाते हैं और ऑर्गेनिक फ्लोएम से, पर एनसीईआरटी आगे क्लियरली लिखती है, ध्यान से समरी सुन लीजिए मेरे, मेरे मुंह से, कि इनऑर्गेनिक आयन फॉर्म में तो जाएंगे ही जाइलम से, plus some phosphorus and sulphur in organic form, plus some nitrogen as organic यानी amino acids and other compounds के फॉर्म में भी जाइलम से जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि जाइलम से केवल इनऑर्गेनिक और फ्लोएम से केवल ऑर्गेनिक जा रहा है, इस बात को ध्यान रखिएगा। एनसीईआरटी की लाइंस हैं जो मैंने आपको अभी बताई हैं। तो हमने डायरेक्शन देख ली और हमने क्या ट्रांसपोर्ट होगा वो देख लिया। अब देखते हैं कैसे ट्रांसपोर्ट होगा। टू टाइप का ट्रांसपोर्ट है स्टूडेंट्स, एक शॉर्ट डिस्टेंस, एक लॉन्ग डिस्टेंस। शॉर्ट डिस्टेंस का मतलब समझिए, एक सेल के अंदर यानी विद इन सेल या मेम्ब्रेन क्रॉस करनी है, साइटोप्लाज्म से माइटोकॉन्ड्रिया में जाना है, साइटोप्लाज्म से वैक्यूल में जाना है, मेम्ब्रेन यानी अक्रॉस द मेम्ब्रेन, या एक सेल से दूसरे सेल में जाना है यानी intercellular. So within cell, across membrane and between cell. ये हो सकता है सिंपल डिफ्यूजन, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, ये दोनों पैसिव हैं, या active transport aided helped by cytoplasmic streaming, वो जो साइटोप्लाज्म मूव कर रहा है उसके थ्रू भी मूवमेंट होगा, पर ये शॉर्ट डिस्टेंस है। लॉन्ग डिस्टेंस, दूर दूर जो पानी खाना जाना है, that is called translocation, long distance transport, location बदल रही है दूर दूर, ये होगा थ्रू जाइलम एंड फ्लोएम। क्या क्या होगा, कैसे होगा, वो अभी हमने डिस्कस कर लिया। आइए हम शुरू करते हैं short distance transport. Short distance transport में सबसे पहले ये समझिएगा स्टूडेंट्स, देखो अगर मॉलिक्यूल को हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन पे जाना है, जहां ज्यादा है वहां से जहां कम है वहां जाना है, तो एटीपी की जरूरत नहीं है। अलोंग कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट मूवमेंट होगा, high to low concentration movement होगा, यानी पैसिव मूवमेंट होगा। अब मान लीजिए कि अगर वो मॉलिक्यूल लिपिड लविंग है, लाइपोफिलिक, पानी से डरता है, हाइड्रोफोबिक, लिपिड लविंग है, हाइड्रोफोबिक है, तो बहुत आराम से प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्रॉस कर जाएगा, क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन में फॉस्फोलिपिड है और फॉस्फोलिपिड भी लिपिड लविंग है, it can cross the plasma membrane directly, यानी कि सिंपल डिफ्यूजन। लेकिन अगर वो मॉलिक्यूल पोलर है, चार्ज्ड है, हाइड्रोफिलिक यानी वाटर लविंग है, हाई टू लो ही जाना है, एटीपी यूज नहीं होनी, पर इसे फैसिलिटी लेनी पड़ेगी मेम्ब्रेन में धसे हुए इंट्रिंसिक प्रोटीन की, इसे कहेंगे फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। तो दोनों डिफ्यूजन है, दोनों पैसिव है, दोनों हाई टू लो है, दोनों अलोंग कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट है, दोनों में एटीपी नहीं चाहिए, पर सिंपल डिफ्यूजन में मेम्ब्रेन प्रोटीन पर भी डिपेंडेंस नहीं है और फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में प्रोटीन चाहिए, मेम्ब्रेन प्रोटीन। ये डिफरेंस हो गया। नाउ एक्टिव ट्रांसपोर्ट मतलब अगर कोई मटेरियल कहीं पे कम है और वहां से ज्यादा है, वहां पहुंचाना है, भाई ये तो वही बात होगी, मुझे नीचे से ऊपर जाना है, तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट एटीपी की जरूरत पड़ेगी, मेम्ब्रेन प्रोटीन की भी जरूरत पड़ेगी, एटीपी की भी जरूरत पड़ेगी, against concentration gradient active transport. यानी पैसिव ट्रांसपोर्ट वैसा है जैसे ऊपर पहाड़ पे पत्थर रख के लुढ़का दो, अपने आप लुढ़क कर आएगा बिना एटीपी खर्च करे। तो दोनों फैसिलिटेटेड और सिंपल डिफ्यूजन है डाउन हिल। और एक्टिव ट्रांसपोर्ट ऐसा है कि नीचे से ऊपर पहाड़ पे पत्थर लेके जाना है, बहुत एनर्जी लगेगी, यानी अप हिल। अब ध्यान से सुनिएगा, स्टूडेंट्स कुछ इनहिबिटर्स होते हैं। अगर मैं इनहिबिटर डाल दूं सेल में, इनहिबिटर क्या होता है? प्रोटीन को इनहिबिट करते हैं। प्रोटीन वो बस है, वो टैक्सी है जो मॉलिक्यूल लेकर जा रहा है, चाहे फैसिलिटेटेड में हो चाहे एक्टिव में हो। और इनहिबिटर वो कील है जिससे हमने बस का टायर पंक्चर कर दिया। तो बताओ इनहिबिटर से कौन सेंसिटिव है, कौन संवेदनशील है, किसे फर्क पड़ेगा, फैसिलिटेटेड और एक्टिव को? सिंपल को तो फर्क ही नहीं पड़ेगा, वो तो मेम्ब्रेन प्रोटीन पे डिपेंडेंट ही नहीं है। यानी simple diffusion living system protein पे डिपेंडेंट नहीं है, इनहिबिटर के लिए सेंसिटिव नहीं होगा। इसी तरह से सैचुरेशन किस में होगा, मतलब मान लो 100 बस हैं, 100 बस पूरी पूरे यात्री बैठे हुए हैं, तो अगले यात्री को बैठने के लिए वेट करना पड़ेगा कि ये बस खाली हो। यानी सैचुरेशन भी वही होगा जहां प्रोटीन है, सेंसिटिविटी टू इनहिबिटर भी वहां होगा जहां प्रोटीन है, इवन स्पेसिफिसिटी क्योंकि पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के लिए पर्टिकुलर प्रोटीन है, वो भी कहां होगी, जहां प्रोटीन है। तो ये तीनों प्रॉपर्टीज फैसिलिटेटेड और एक्टिव में दिखेंगी, सिंपल में नहीं। सिंपल डिफ्यूजन तो वैसे ही स्टूडेंट्स जैसे हम डिओड्रेंट लगाते हैं, परफ्यूम लगाते हैं, रूम स्प्रे, अगरबत्ती जलाते हैं, हम एक जगह छिड़कते हैं, यहाँ उस मॉलिक्यूल का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, दूर कहीं पे कम है, वो फैल जाएगा और सब जगह खुशबू आ जाएगी। नाउ थोड़ी सी बात हम सिंपल डिफ्यूजन की और करते हैं। डिफ्यूजन डिपेंड करेगा कुछ फैक्टर्स पे। नंबर वन, कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट जितना ज्यादा होगा उतना फास्ट रेट ऑफ डिफ्यूजन होगा। नंबर टू, प्रेशर जितना ज्यादा होगा उतना फास्ट होगा। टेम्परेचर जितना ज्यादा होगा उतनी काइनेटिक एनर्जी मिलेगी, उतना ज्यादा होगा। और मॉलिक्यूल छोटा जितना होगा उतना ज्यादा होगा। यानी गैसेस जिसकी डेंसिटी सबसे कम है फास्टेस्ट डिफ्यूज करेंगी, देन लिक्विड उससे स्लो करेंगे, और सॉलिड में रेयर होगा। सॉलिड के अंदर तो गैस लिक्विड डिफ्यूज कर सकती है, पर सॉलिड का डिफ्यूजन रेयर है। एनसीईआरटी की लाइन है, diffusion of solid is unlikely and diffusion in solid is likely. आया समझ? नाउ गैसेस का जो ट्रांसपोर्ट है वो केवल सिंपल डिफ्यूजन से होता है। हम ब्रीदिंग में भी पढ़ चुके हैं अच्छे से तो, और इवन हम जो स्टोमेटा के थ्रू गैस एक्सचेंज है, सब कुछ सिंपल डिफ्यूजन से ही होता है। Transport of gases simple diffusion से होता है। अब आइए हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन की। और students, membrane protein facilitated diffusion में चैनल्स कहलाते हैं और एक्टिव ट्रांसपोर्ट में इन्हें ही पंप कहते हैं, जैसे सोडियम पोटेशियम पंप। ये जो मेम्ब्रेन प्रोटीन है इसके थ्रू अगर एक ही मॉलिक्यूल जाएगा अपने हाई से लो कॉन्सेंट्रेशन में तो इसे यूनिपोर्ट फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन कहेंगे। पर अगर ये मॉलिक्यूल अंदर जाने से डरता है, ये बोलता है यार तू भी मेरे साथ चल, यानी दो मॉलिक्यूल दोनों यहाँ पर हाई है यहाँ पर लो है, प्रोटीन पे बैठ कर गए, एक ही प्रोटीन पे बैठ के, तो इसे कहेंगे सिम्पोर्ट, साथ साथ, हम साथ साथ हैं। पर अगर एक मॉलिक्यूल सेल के बाहर ज्यादा है, एक मॉलिक्यूल सेल के अंदर ज्यादा है, दोनों ने डील साइन की, बोला मैं अंदर आऊंगा तू बाहर आना, एक साथ उल्टी दिशा में, एंटीपोर्ट। तो uniport, symport, antiport facilitated diffusion के तीन प्रकार हैं। पर ध्यान रखिए मॉलिक्यूल जा अपने हाई से लो पे ही रहा है।
यानी कोई भी डिफ्यूजन हो, सिंपल या facilitated, concentration gradient is the driving force, वो होना बहुत जरूरी है, डिफरेंस होना बहुत जरूरी है। डन। अब एक्टिव ट्रांसपोर्ट की, अच्छा एक बात और, ये मेम्ब्रेन प्रोटीन्स जो होते हैं, कुछ कुछ बड़े बड़े मेम्ब्रेन प्रोटीन्स हैं, इन्हें पोरिन्स बोलते हैं। पोरिन्स क्या करते हैं, ये माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट की आउटर मेम्ब्रेन और बैक्टीरिया में मिलते हैं। ये लार्ज मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट करवा सकते हैं, high to low concentration, facilitated diffusion में रोल है पोरिन्स का। Up to small protein size, protein में स्मॉल कह रही हूं पर स्मॉल प्रोटीन भी बहुत बड़ा होता है। प्रोटीन बोलते ही तब है जब टेन थाउजेंड डाल्टन से ज्यादा का वेट हो, तो स्मॉल प्रोटीन भी बहुत बड़ा है। तो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में outer membrane of mitochondria, chloroplast and bacteria में हमें लार्ज पोरिन्स मिलते हैं जो large molecule up to size of small protein को डिफ्यूज करवा सकते हैं, high to low concentration. Even water जो है बहुत कम है जो सिंपल डिफ्यूजन से आता है, ज्यादातर पानी फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से आता है, इन पोरिन्स के थ्रू आता है। एक्वापोरिन्स कहते हैं, एट टाइप के होते हैं। नाउ एक्टिव ट्रांसपोर्ट में हमने ऑलरेडी सब कुछ समझ लिया है। इसका एक एग्जाम्पल है सोडियम पोटेशियम पंप, जहां पे तीन सोडियम आउट जाते हैं, दो पोटेशियम अंदर आते हैं और एक एटीपी खर्च होती है, लो टू हाई कॉन्सेंट्रेशन। आप इसे नोकिया से याद रख सकते हो, N O K I A, N मतलब सोडियम, ओ से आउट, के से पोटेशियम, आई से इन और एटीपी का खर्चा। Three two one, done. Nokia three two one, Nokia three two one. So this is about short distance transport, जहां पर हमने ये सारी बातों को अंडरस्टैंड किया। अब आइए हम सेकंड टॉपिक पर आते हैं, which is plant water relationship, पेड़ और पानी का रिश्ता। हम जानते हैं स्टूडेंट्स, पेड़ जितना भी वाटर एब्जॉर्ब करते हैं उसका more than ninety nine percent is lost in the form of water vapour, भाप के रूप में वो उड़ जाता है स्टोमेटा से नाइंटी नाइन, निन्यानवे प्रतिशत से ज्यादा, यानी लेस देन वन परसेंट, एक परसेंट से भी कम है जो अवेलेबल है फोटोसिंथेसिस के लिए, और उसी से पेड़ अपना खाना बनाता है। आप जानते हैं फोटोसिंथेसिस में पानी इज द रॉ मटेरियल, कच्चा सामान है वो। अब पेड़ों में हमेशा पानी की प्यास रहती है, इसीलिए क्योंकि पानी इतना ज्यादा भाप बन के उड़ रहा है, क्यों लॉस हो रहा है उसको भी आज अपन समझेंगे। यानी पानी बहुत जरूरी है। हम जानते हैं सेवेंटी टू नाइंटी परसेंट हमारी बॉडी भी पानी की बनी है। आप ऐसा भी बोल सकते हो कि एक सेल के अंदर लिविंग मैटर क्या है, पानी है जिसमें सब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट वगैरह मॉलिक्यूल्स डिसॉल्व्ड है। So water is very important. Water के कारण ही सेल को वैक्यूल में टर्जिडिटी देता है, सेल फूला हुआ रहता है। वाटर ही वो मीडियम है जिसमें सारे एंजाइम्स काम करते हैं। वाटर एडिशन से ही आप जानते हो सारे बॉन्ड्स टूटते हैं, डाइजेशन में हमने पढ़ा है। Water is very very important. NCERT कहती है कि पानी एक hard part of the plant में कम होगा, सॉफ्ट में ज्यादा होगा, तभी वो सॉफ्ट है। इवन एक बीज जो ड्राई दिखता है, सीड जो ड्राई दिखती है, उसमें भी पानी है, वरना एम्ब्रियो में रेस्पिरेशन कैसे होता अगर पानी नहीं होता। सो, पानी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इतना तो हम समझ गए हैं। अब आइए कुछ प्रेशर्स और पोटेंशियल की बात करते हैं। पानी कहां से कहां मूव करेगा समझो। पहला शब्द है ऑस्मोटिक प्रेशर, दूसरा शब्द है ऑस्मोटिक या सॉल्यूट पोटेंशियल। बड़ा कंफ्यूज करता है, ध्यान से सुनना। मान लीजिए मैंने एक बीकर लिया और बीच में सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दी। यहां मैंने एक लीटर पानी लिया, यहां भी एक लीटर पानी लिया, पर ए में मैंने पांच शक्कर के मॉलिक्यूल डाल दिए और बी में मैंने दो शक्कर के मॉलिक्यूल डाले। यानी पानी कहां ज्यादा है? बी में ज्यादा है, तो पानी बी से ए में आएगा। यानी जहां पानी ज्यादा है वहां से जहां पानी कम है। ये सिंपल डिफ्यूजन ही तो हो रहा है, high to low concentration water का movement. This special type of diffusion जहां पे लिक्विड का डिफ्यूजन हो रहा है, लिक्विड का ट्रांसपोर्ट हो रहा है, सॉल्वेंट का, उसे बोलते हैं ऑस्मोसिस। ऑस्मोटिक प्रेशर का मतलब समझो, ऑस्मोटिक पोटेंशियल का मतलब समझो। पानी का कितना पोटेंशियल है मूव करने का, बी में ज्यादा है क्योंकि वहां पानी ज्यादा है, यानी बी जो है उसका ऑस्मोटिक पोटेंशियल ज्यादा है क्योंकि वहां सॉलिड कम है, पानी ज्यादा है। ये ऑस्मोटिक पोटेंशियल है, सॉल्यूट पोटेंशियल है। और पता है सारा कंफ्यूजन क्यों होता है, वो सॉल्यूट पोटेंशियल लिख देते हैं, पानी तो सॉल्वेंट है, कायदे से सॉल्वेंट पोटेंशियल होना चाहिए। सिंपल सी बात है, पानी का potential, water potential to move is called osmotic potential. Osmotic potential, water potential एक ही है, तभी तो आगे जाके psi W is equal to psi S plus psi P करेंगे अपन। चलो अब ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है समझो। मान लीजिए हमने एक बीकर लिया, उसमें प्योर वाटर रख दिया, पानी पानी है, सॉलिड है ही नहीं, और मैंने वहां पर एक फनल लगा दी जिसमें मैंने सुक्रोज का सॉल्यूशन भर दिया। सुक्रोज मतलब बीकर के अंदर सिर्फ पानी है और सॉल्यूशन के अंदर सुक्रोज यानी सॉलिड भी है, यानी पानी कंपेरेटिवली कम है। तो पानी बीकर से इस फनल में जाएगा, एंडोस्मोसिस अंदर घुसेगा और वो सॉल्यूशन अप ऊपर लेवल होगा। मैं देखना चाहती हूँ पानी किस प्रेशर से आ रहा है, यानी ऑस्मोटिक पोटेंशियल कितना है। मैं कैसे नाप सकती हूँ? ऊपर से प्रेशर लगा के रोकना शुरू करो। मान लो 10 मेगा पास्कल से आ रहा है, आपने दो लगाया अभी पानी नहीं रुकेगा, चार लगाया नहीं रुकेगा, जैसे ही 10 मेगा पास्कल लगाओगे पानी आना रुक जाएगा। इसे ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं। तो बेसिकली स्टूडेंट्स ऑस्मोटिक प्रेशर और ऑस्मोटिक पोटेंशियल सेम है बट ऑपोजिट है। तो ऑस्मोटिक प्रेशर को पाई लिखते हैं और ऑस्मोटिक या सॉल्यूट पोटेंशियल को साई एस लिखते हैं। OP is equal to minus psi S. जितना ज्यादा सॉलिड उतना ज्यादा ऑस्मोटिक प्रेशर, उतना कम पानी यानी उतना कम osmotic potential. OP is directly proportional to solute concentration and inversely proportional to solute और ऑस्मोटिक पोटेंशियल। इसकी ट्रिक बताऊं, ऐसे याद रखो।
सॉलिड के कॉन्सेंट्रेशन को कौए मानो, जितने सॉलिड उतने प्यासे कौए, तो जितना ज्यादा सॉलिड उतने प्यासे कौए, उतना पानी वहां खिंचेगा। अगर यहाँ पे 10 सॉलिड है और यहाँ पे 4 सॉलिड है एक लीटर के अंदर, तो यहाँ प्यासे कौए ज्यादा हैं ए में, तो यहाँ पानी आएगा। तो जितने सॉलिड उतने प्यासे कौए, उतना पानी वहां पर आ जाएगा। क्लियर हो गया अच्छे से फंडा? चलिए आइए नेक्स्ट आ जाते हैं। अब ये वाटर पोटेंशियल क्या है? देखो बहुत आसान है समझो। अभी तो मैंने आपसे कहा पानी का पोटेंशियल टू मूव, जिसे मैंने सॉल्यूट पोटेंशियल कहा, तो water potential is equal to solute potential. लेकिन मान लो, ध्यान से सुनना, मान लो कि ये दोनों पानी है एक एक लीटर, यहाँ पे मान लीजिए वही 10 मॉलिक्यूल है सॉलिड के, यहाँ 4 मॉलिक्यूल है, तो जहां 4 है वहां पानी ज्यादा है, वो मूव करेगा। लेकिन ये तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर है। मान लो मैंने बाहर से ए पर एक प्रेशर लगा दिया बहुत ज्यादा, जिस प्रेशर से पानी आ रहा था मैंने उससे भी ज्यादा प्रेशर लगा दिया, तो उल्टी गंगा बहने लगेगी ना। यानी एक्चुअली पानी के मूवमेंट में, वाटर पोटेंशियल में दो प्रेशर को मुझे देखना पड़ेगा। एक तो वाटर का खुद का पोटेंशियल यानी ऑस्मोटिक पोटेंशियल साई एस प्लस जो मैं एक्सटर्नल प्रेशर दूंगी साई पी, तो psi W is equal to psi S plus psi P. अगर साई पी जीरो है, मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं लगा रहे हो, तो psi W is equal to psi S हो जाएगा। इतना समझ आया? अब वाटर पोटेंशियल का सिंपल सा मतलब है जितने ज्यादा वाटर मॉलिक्यूल उतनी ज्यादा उनकी काइनेटिक एनर्जी, उतना ज्यादा उनका मूवमेंट। सबसे ज्यादा वाटर पोटेंशियल किसका होगा? प्योर वाटर का, क्योंकि वहां तो पानी ही पानी है, वो होता है जीरो। और जैसे जैसे सॉलिड ऐड करते जाओगे वैसे वैसे पानी कम होता जाएगा, यानी वाटर पोटेंशियल भी डिक्रीज होगा, और जीरो से कम यानी माइनस होगा। सो प्योर वाटर का water potential is maximum, it is equal to zero, and as we add solute water potential decreases, becomes more and more negative. अब समझो, पता है जीरो क्यों होता है? बताऊं आपको? एक्चुअली ओपी का फॉर्मूला होता है आईसीआरटी, जहां पे सी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट होता है, और ओपी और साई एस ऑपोजिट इक्वल होते हैं, यानी साई एस का फॉर्मूला माइनस आईसीआरटी हो गया। अगर एक्सटर्नल प्रेशर नहीं है तो psi W is equal to psi S है, यानी साई डब्ल्यू भी हो गया माइनस आईसीआरटी। और सी मतलब सॉलिड का कॉन्सेंट्रेशन, प्योर वाटर में सॉलिड होता ही नहीं, यानी zero, anything multiply by zero is zero, इसीलिए प्योर वाटर का जीरो आता है, प्योर वाटर या डिस्टिल वाटर मैक्सिमम। ठीक है, अब इस पे क्वेश्चंस आते हैं, बड़ा आसान है समझो। कोई बोले कि ए का वाटर पोटेंशियल माइनस सेवन है और बी का माइनस टेन है, बताओ पानी कहां से कहां जाएगा? पता है मैं कैसे करती हूँ, तड़ाक से बताऊं आपको। देखिए अगर ये पॉजिटिव होता तो दस ज्यादा होता, पर नेगेटिव है तो सात ज्यादा है, तो ज्यादा से कम माइनस सेवन से माइनस टेन। मैं ऐसे करती हूँ, फिर से बोलती हूँ, माइनस सेवन माइनस टेन। अगर पॉजिटिव होता तो टेन ज्यादा होता, पर नेगेटिव है तो सेवन ज्यादा है, तो माइनस सेवन से माइनस टेन। अब इसका लॉजिक समझ लो भाई, जीरो मैक्सिमम था, मॉलिक्यूल डालते गए तो माइनस सेवन आया, और मॉलिक्यूल सॉलिड डाला तो माइनस टेन बना, यानी माइनस टेन में सॉलिड ज्यादा है, प्यासे कौए ज्यादा है, पानी कम है, तो माइनस सेवन से माइनस टेन। यानी पानी मूव करता है, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, पानी मूव करता है high water potential to low water potential, या कहो high solute potential to low solute potential. But OP की अगर मैं बात करूं तो low OP to high OP, जितना ज्यादा सॉलिड उतना ज्यादा ओपी, उतना कम साई एस, उतना कम वाटर पोटेंशियल। नोट कर लिया, high to low psi W psi S and low to high OP. अब डीपीडी क्या होता है समझो। पानी का जो ऑस्मोसिस हो रहा है वो पानी का डिफ्यूजन हो रहा है, यानी वो डिफ्यूजन प्रेशर है। पर ये डीपीडी डिफ्यूजन प्रेशर नहीं है, डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट है। इसका मतलब समझो, मान लो स्टूडेंट्स की दो लोग हैं, उन्हें कोई सौ रुपए की चीज खरीदनी है, एक के पास साठ रुपए सिक्सटी रुपीज, एक के पास चालीस रुपए हैं। बताओ पैसे किस पे ज्यादा हैं? साठ रुपए। पर पैसे की कमी किस पे ज्यादा है? चालीस रुपए वाले पे। यानी जहां पे पानी कम है वहां पानी की कमी ज्यादा है, डीपीडी ज्यादा है। तो अब मुझे बताओ, दो सॉल्यूशन है, एक में पानी कम यानी कमी ज्यादा है यानी हाई डीपीडी है, और एक में पानी ज्यादा यानी कमी कम यानी लो डीपीडी है। बोलो पानी कहां से कहां जाएगा? जहां पानी ज्यादा है कमी कम है यानी लो टू हाई। तो ध्यान से सुनिए my dear students, high to low psi W and psi S, and low to high OP and DPD में ये फंडा बैठता है। सारे हो गए, water potential, pressure potential, psi P जो था, साई एस यानी ऑस्मोटिक पोटेंशियल, सॉल्यूट पोटेंशियल, दोनों इसी के नाम है। देन पाई यानी ओपी यानी osmotic pressure, and then DPD diffusion pressure deficit. DPD OP low to high जाएगा पानी, साई एस और psi W high to low जाएगा। चलिए अब बात करते हैं थोड़ी सी ये टर्गार प्रेशर क्या होता है समझो। मान लो एक प्योर वाटर मैंने लिया, उसके अंदर मैंने एक सेल डाला। अब मैंने प्योर वाटर को बदल के हाई पर टोनिक सॉल्यूशन रख दिया। हाई पर टोनिक का क्या मतलब है? बाहर सॉलिड ज्यादा है, प्यासे कौए ज्यादा हैं, तो पानी सेल से निकल कर आ जाएगा। अब ये प्लांट सेल है तो पानी वैक्यूल और साइटोप्लाज्म से निकल कर आ जाएगा, ये सब श्रिंक हो जाएगा, लाइसिस हो जाएगा, सेल वॉल ऐसी की ऐसी रहेगी, इसे बोलते हैं प्लाज्मोलाइसिस हो जाना।
इसी को अगर मैंने सेल को हाइपोटोनिक में रख दिया तो बाहर के सॉल्यूशन में सॉलिड कम है, प्यासे कौए कम है सेल की तुलना में, तो पानी एंडोऑस्मोसिस अंदर घुसेगा, सेल फूलेगा, वैक्यूल फूलेगा, साइटोप्लाज्म फूलेगा, प्रेशर मेम्ब्रेन पर पड़ेगा, प्रेशर वॉल पे पड़ेगा, इसे टर्गार प्रेशर कहते हैं। तो बताइए टर्गार प्रेशर मैक्सिमम कब होगा? जब मैक्सिमम पानी अंदर घुस गया, यानी फुल्ली टर्जिड सेल में मैक्सिमम टर्गार प्रेशर होता है, और डीपीडी मिनिमम होता है क्योंकि पानी की कोई कमी नहीं है। नाउ ये हो गया टर्जिड सेल। तो प्लाज्मोलाइज सेल हाइपरटोनिक में जहां पानी बाहर निकल रहा है, टर्जिड सेल हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में जहां पानी अंदर घुस रहा है। अगर मैंने इसे आइसोटोनिक सॉल्यूशन में रखा तो जितना पानी अंदर आ रहा है उतना पानी बाहर जा रहा है, यानी सेल ना श्रिंक हो रहा है, ना प्लाज्मोलाइज्ड हो रहा है, ना टर्जिड हो रहा है, ना फूल रहा है, इसे बोलते हैं फ्लैसिड सेल। अब एक और मजेदार टर्म दिया हुआ है प्लांट वाटर रिलेशन में, इम्बाइबिशन। इसका मतलब समझिए स्टूडेंट्स, इम्बाइबिशन का मतलब इम्बाइब, इम्बाइब मतलब ग्रहण करना। ग्रहण करने का क्या मतलब है? मुझ में कोई अच्छी आदत है, आपको अच्छी लग रही है, आपने ग्रहण कर लिया, इम्बाइबिशन। होता क्या है, आप सब जानते हो कि बरसात में हमारे लकड़ियों के गेट फूल जाते हैं क्योंकि लकड़ी ड्राई, उसमें पानी नहीं है, एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी, मॉइस्चर, नमी आ गई है, वो पानी पहले सरफेस पे एड्सॉर्ब करेगा, फिर अंदर एब्जॉर्ब करेगा। तो आप कहोगे मैम ये तो डिफ्यूजन है। बिल्कुल, ये एक स्पेशल टाइप का डिफ्यूजन ही है जहां पे वाटर पहले एड्सॉर्ब फिर एब्जॉर्ब हो रहा है एक कोलॉइडल सॉलिड में। Absolutely you are right, it is a special type of diffusion. यहां पे सॉलिड को एब्जॉर्बेंट कहेंगे और लिक्विड को एब्जॉर्बेट कहेंगे। जैसे कि एक ड्राई सीड जब हम मिट्टी में डालते हैं, उसे हम पानी देते हैं, इम्बाइबिशन के कारण पानी अंदर जाता है और वो जर्मिनेट करती है। हमारे वुडन डोर्स, ड्राई वुड के गेट जो फूलते हैं वो भी इम्बाइबिशन है। So germination of seed, dry wood gates की स्वेलिंग, और इवन पुराने समय में बड़े-बड़े चट्टानों को तोड़ना है तो जहां क्रैक है वहां लकड़ी लगाते थे, पानी देते जाते थे, लकड़ी फूलती थी, दरार बड़ी हो जाती थी, फिर बड़ी लकड़ी लगा देते थे, फिर पानी देते जाते थे, लकड़ी और फूलती थी, दरार और बड़ी हो जाती थी। To split boulders and rocks by prehistoric man. अब तो बहुत मशीन्स आ गई हैं। ये सब इम्बाइबिशन के इंडिकेशंस हैं। लेकिन क्या माय डियर स्टूडेंट्स कभी एल्यूमिनियम का गेट फूलता है? नहीं। क्यों? क्योंकि वो फूलना ही नहीं चाहता। भाई अगर आप मेरे से कुछ ग्रहण करना ही नहीं चाहोगे तो फिर कैसे ग्रहण करोगे, फिर तो नहीं करोगे आप। यानी इम्बाइबिशन होने के लिए दो कंडीशन होनी चाहिए। एक तो डिफरेंस होना चाहिए पानी में, concentration gradient between solid and liquid, और दूसरा एफिनिटी, दोस्ती होनी चाहिए बिटवीन एब्जॉर्बेंट यानी सॉलिड एंड एब्जॉर्बेट यानी liquid. So this is all about imbibition. इसीलिए तो पता है दाल जो प्रोटीन है ना, उसका इम्बाइबिंग प्रॉपर्टी ज्यादा होती है बजाय गेहूं चावल के। इसीलिए आप गेहूं चावल को पानी में भिगो और छोले राजमा को पानी में भिगोगे तो छोले राजमा ज्यादा फूल जाते हैं। अगर अगर पढ़ते हैं ना अपन, रेड एल्गी से जो मिलता है बायोटेक्नोलॉजी में भी पढ़ते हैं, उसकी बहुत इम्बाइबिंग प्रॉपर्टी है मैक्सिमम, बहुत बढ़िया, तभी तो वो ढेर सारा पानी एब्जॉर्ब करके ऐसे फूल जाता है। ईसबगोल कब्जी के लिए लेते हैं ना, कॉन्स्टिपेशन के लिए, पानी में घोलते ही फूल जाता है, इम्बाइबिशन प्रॉपर्टी है। So this is about imbibition. So इसके साथ हमने सेकंड पार्ट कंप्लीट किया। पहले हमने simple diffusion, facilitated diffusion and active transport, यानी कि हमने शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट देखा, लर्न किया, रिवाइज किया। फिर हमने प्लांट वाटर रिलेशन की बात की। अब आइए हम ट्रांसलोकेशन लॉन्ग डिस्टेंस की बात करते हैं। स्टूडेंट्स, साइंटिस्ट ने ये देखा कि अगर सिंपल डिफ्यूजन से, ऑस्मोसिस से पानी ऊपर चढ़ाया जाए, पहले हम पानी की बात करेंगे, यूनिडायरेक्शनल रूट से अपवर्ड जाइलम के थ्रू, तो ढाई सेकेंड, 2.5 सेकेंड में 50 माइक्रोमीटर डिस्टेंस क्रॉस होगा। आप कैसे याद रख सकते हो, ढाई तो 25 50, तो ढाई सेकेंड और 50 माइक्रोमीटर, यानी एक मीटर हाइट चढ़ाने के लिए पानी की कई साल लग जाएँगे। अब मान लो पेड़ 100 मीटर लंबा है, 60 मीटर लंबा है, एक मीटर में ही कई साल लग गए, तो भाई ये तो पानी ऊपर पहुँचा ही नहीं, तब तक बेचारी पत्तियाँ तो फोटोसिंथेसिस हुआ ही नहीं, पेड़ तो पहले ही मर गया। यानी शॉर्ट, यानी सिंपल डिफ्यूजन से वाटर का लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट्स नहीं हो सकते, प्रूफ हो गया। अब ये कैसे होता है, आओ समराइज वे में आपको समझा देती हूँ। यूनिडायरेक्शनल होगा, जाइलम के थ्रू होगा, इसके साथ मिनरल्स भी जाएँगे, वो हम बात कर चुके हैं, इनऑर्गेनिक भी जाते हैं, थोड़ा सा ऑर्गेनिक फॉस्फोरस, सल्फर और nitrogen in the form of amino acids etcetera भी जाता है। देखो दो प्रेशर जिम्मेदार हैं। पहले तो ये समझो कि, अ, पानी जो है वो, पानी खाना कुछ भी लंबा लंबा जब जाएगा दूर दूर तो बल्क या मास ट्रांसपोर्ट होता है। इसका मतलब समझो, जैसे एक नदी में वाटर मॉलिक्यूल एक साथ बहते हैं धक्के से, ऐसा ही बल्क या मास फ्लो होता है। ऑफ कोर्स एक जगह ज्यादा होगा, एक जगह कम होगा, डिफरेंस तो होना चाहिए। ये क्यों हो पाता है समझो, ये सब अपना अपना नहीं कर रहे भाई, तू अब तेरा देख ले मैं मेरा देख लूँ, नहीं, वाटर मॉलिक्यूल्स आपस में चिपके हैं, एडेज, um, um, अट्रैक्शन बिटवीन वाटर मॉलिक्यूल, इसे कोहेजन कहते हैं। ये वाटर मॉलिक्यूल एक दूसरे का हाथ पकड़ के तो चल ही रहे हैं, कोहेजन, सरफेस से भी चिपक चिपक कर चल रहे हैं, एडहेजन, पोलर सरफेस पर जो अट्रैक्शन है, पीवाईक्यू पढ़ा रही हूं, और लिक्विड स्टेट में रहने के कारण भी इनके अंदर सरफेस टेंशन है, यानी attraction between water molecule cohesion, attraction of water molecule with polar surface is adhesion, and attraction due to being in liquid state is surface tension. ये तीन प्रॉपर्टी के कारण से ये बल्क और मास फ्लो होगा। पता है कैसे याद रखना है? देखो, co word colleagues, co worker, co student, co fellows, यानी साथ वालों के लिए होता है। तो पानी के मॉलिक्यूल का आपस में अट्रैक्शन कोहेजन हो गया, फिर दूसरा एडेजन याद हो जाता है। अब इन तीन प्रॉपर्टीज के कारण से क्या हुआ? Number one, high tensile strength. इसका क्या मतलब है? जब अपन एक बाल्टी खींचते हैं कुएँ से, रस्सी से, आप क्या चाहते हो रस्सी टूट जाए या खींचने का पुलिंग प्रेशर झेल पाए? झेल पाए।
इसे टेंसाइल स्ट्रेंथ बोलते हैं, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ। तो ऊपर लीव से ट्रांसपिरेशन होगा, अभी बताऊंगी, उसके कारण पुल होगा पानी। तो ये जो एडेजन है, कोहेजन है, सरफेस टेंशन है, इसके कारण वो वाटर कॉलम ब्रेक ना हो, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ मिलती है, ability to resist the pulling force. And number two, high capillarity. ये जाइलम की वेसल ट्रैकिड पतले पतले हैं, पतली चीज में जल्दी चढ़ता है पानी लिक्विड, तभी तो हमारे कोल्ड ड्रिंक के स्ट्रॉ पतले पतले होते हैं। तो एडेजन, कोहेजन, सरफेस टेंशन के कारण high capillarity and high tensile strength हो गया, सब पीवाईक्यूज हैं। अब दो प्रेशर जिम्मेदार है, समझो। देखो किसी चीज को धक्का देते हैं तो पुश कहते हैं और खींचते हैं तो पुल कहते हैं। जैसे इंजेक्ट, पिचकारी भरी पुल, पिचकारी मारी पुश, इंजेक्शन भरा पुल, इंजेक्शन लगाया पुश। तो ये जो वाटर आएगा एकदम से जाइलम में, उसके कारण एक धक्का लगेगा, वो रूट प्रेशर। रूट प्रेशर एक पॉजिटिव प्रेशर है, पर ये ज्यादा प्रेशर नहीं है, ये थोड़ी दूर तक ही ऊंचाई तक पानी चढ़ा सकता है। It is a mild pressure, low pressure. असली मोटर पत्ती में लगी है, 99% से ज्यादा वाटर भाप बन के उड़ रहा है, जिसके कारण पत्ती में, लीफ में पानी की कमी हो रही है, हाई डीपीडी हो रहा है, पानी की कमी हो रही है, लो वाटर पोटेंशियल हो रहा है, और इसीलिए पत्ती नीचे से खिंचवा रही है, पुल करवा रही है। इसे नेगेटिव प्रेशर बोलते हैं। तो रूट प्रेशर पॉजिटिव प्रेशर है, ट्रांसपिरेशन पुल नेगेटिव प्रेशर है। लिटिल डिस्टेंस तक लेके जा रहा है रूट प्रेशर, लंबा अप टू 130 मीटर तक लेकर जा रहा है transpiration pull. This is the main pressure. हम ट्रांसपिरेशन कैसे देख सकते हैं? बहुत आसान, एक पेड़ लो, पॉलिथीन लगा दो, कोबाल्ट क्लोराइड पेपर, ध्यान से सुनो, कोबाल्ट क्लोराइड पेपर रख दो, ब्लू कलर का होता है, ब्लू से रेड, सॉरी ब्लू से पिंक हो गया, बीपी, ब्लू से पिंक मतलब ट्रांसपिरेशन हुआ, पत्तियों में से भाप बन के पानी उड़ा, पर आपने पन्नी पॉलिथीन बैग लगाया है, उड़ तो पाया नहीं, बूंद बन के वापस टपका इस कागज पे, कोबाल्ट क्लोराइड पेपर पर, तो वो ब्लू से पिंक हो गया। क्या मैं रूट प्रेशर देख सकती हूँ? समझो, रूट प्रेशर के कारण पानी ऊपर आ रहा है। मैंने क्या किया, पत्तियां सारी हटा दी ताकि ट्रांसपिरेशन का चांस ही ना रहे। अब जो भी प्रेशर है वो रूट प्रेशर ही है। सॉफ्ट स्टेम वाला पेड़ ले लिया, उसमें जब आप अर्ली मॉर्निंग, लेट नाइट देखोगे, जब मॉइस्चर ह्यूमिडिटी जो है एटमॉस्फेयर में ज्यादा नहीं है, हाई है, सॉरी हाई है, सुबह सुबह तो हाई है ना, तो अर्ली मॉर्निंग लेट नाइट में तो देखो क्या होता है, आपको उस स्टेम पर, कट स्टेम पर पानी की बूंदें दिखेंगी। इस प्रोसेस को ब्लीडिंग या गट्टेशन बोलते हैं, loss of water in the form of liquid droplets.
मैं हाई ह्यूमिडिटी क्यों कह रही हूं? क्योंकि लो ह्यूमिडिटी अगर होती तो ये पानी वापस एटमॉस्फेयर में चला जाता। तो मैंने क्या किया, ध्यान से सुनिए, पानी के ट्रांसलोकेशन के लिए, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट के लिए, वाटर एंड मिनरल्स के लिए दो प्रेशर जिम्मेदार हैं, root pressure, transpiration pull, positive pressure, negative pressure, low magnitude, high magnitude up to 130 metre तक लेके जा सकता है। नाउ रूट प्रेशर के को हम डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे, जो भाप नहीं लिक्विड पानी की बूंदों के रूप में बाहर निकलेगा, गट्टेशन या ब्लीडिंग, ये पीवाईक्यू है। रूट प्रेशर के कारण गट्टेशन या ब्लीडिंग होता है, लिक्विड ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में पानी निकलता है। साइंटिस्ट ने यहाँ पर एक टायर ट्यूब लगाकर और जाइलम का सैप कलेक्ट कर लिया और उससे पता चला जाइलम के थ्रू क्या-क्या ट्रांसपोर्ट होता है। और ट्रांसपिरेशन को हम कोबाल्ट क्लोराइड पेपर से देख सकते हैं। इसे बोलते हैं students cohesion adhesion transpiration pull model, जो मेजर रिस्पॉन्सिबल होता है ट्रांसलोकेशन ऑफ पानी के लिए। अब एक बात समझो, रूट प्रेशर का और क्या काम है? देखो रूट प्रेशर मॉडेस्ट पुश, हल्का सा धक्का दे रहा है, प्लस सुनो ध्यान से, जब इतनी ऊपर से मोटर लगी है और पानी खींचा जा रहा है तो कभी-कभी बेचारा कोई एक आध वाटर मॉलिक्यूल का हाथ छूट सकता है, तो नीचे से वो धक्का आ जाता है और फिर से वाटर कॉलम एक हो जाता है। मैंने क्या कहा, the greatest contribution of root pressure is to restore the column of water which is broken down due to high transpiration pull pressure. Transpiration pull pressure जो जबरदस्त है उसके कारण जो वाटर मॉलिक्यूल ब्रेक हो रहा है, कॉलम ब्रेक हो रहा है, उसे वापस से धक्के से रिस्टोर कर देना रूट प्रेशर का एक सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है। ठीक है, अब सवाल ये उठता है, ये तो हमने पानी के मूवमेंट अप पढ़ा, पर पानी एब्जॉर्ब कैसे हुआ? पानी मिट्टी से एब्जॉर्ब होगा। रूट का कौन सा जोन करता है? मैच्योरेशन जोन आपने पढ़ा है, क्योंकि मैच्योरेशन जोन में रूट हेयर है। क्या होते हैं रूट हेयर आप जानते हैं, मॉर्फोलॉजी में पढ़ा है आपने। मूछे, मूछे मैच्योर आदमी में आती हैं, तो मैच्योरेशन जोन में मूछे यानी रूट हेयर है। एक एक रूट हेयर एक एक एपिडर्मस सेल है, मिलियंस ऑफ रूट हेयर हैं, surface area for absorption increase कर रहे हैं। अब ध्यान से सुनो, पानी कैसे आएगा, एक्टिव या पैसिव, एब्जॉर्ब कैसे होगा? सुनिए होता क्या है, ध्यान से सुनना क्योंकि यही मैं मिनरल एब्जॉर्प्शन भी पढ़ा रही हूं आपको एक साथ। मिनरल्स मिट्टी में आयंस के फॉर्म में रहते हैं, चार्ज्ड फॉर्म में, और जनरली मिनरल्स की कमी रहती है मिट्टी में, यानी मिनरल्स मोस्टली मिट्टी में कम, पेड़ में ज्यादा, low to high actively transport होते हैं, और कुछ mineral high to low passively भी आ सकते हैं। तो जब मिनरल मिट्टी से एपिडर्मिस में आएगा तो मिट्टी में मिनरल की कमी हुई, सॉलिड की कमी हुई, यानी पानी बढ़ा, हाई वाटर पोटेंशियल हो गया, और उसके कारण पानी ऑस्मोसिस से फॉलो कर लेता है। एपिडर्मिस में आया, अब इसके पास दो रास्ते हैं, या तो ये between the cells, cell wall और इंटरसेल्यूलर स्पेस जो डेड पार्ट है उससे होता हुआ आगे जाए, इसे एपोप्लास्टिक पाथवे बोलते हैं। ये डेड है, इसमें कोई रेजिस्टेंस नहीं है, फास्टर होगा, मरी हुई चीज कभी रेजिस्टेंस रुकावट देती ही नहीं है। या दूसरा तरीका, ये cell wall plasma membrane cross करे, साइटोप्लाज्म में पहुंचे, वैक्यूल की मेम्ब्रेन क्रॉस करे, वैक्यूल में पहुंचे, फिर वहां से बाहर निकले, फिर प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू दूसरे सेल में घुसे, थ्रू द सेल, सेल के अंदर से जाए, लिविंग पार्ट से होता हुआ जाए, इसे सिम्प्लास्टिक पाथवे बोलते हैं। ये लिविंग पार्ट है, रेजिस्टेंस देगा, यहां पर एटीपी खर्च होगी, स्लोअर होगा। तो ज्यादातर पानी एपोप्लास्टिक पाथवे चूज करता है और बहुत कम पानी सिम्प्लास्टिक से जाता है। एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स ऐसे ही क्रॉस हो जाते हैं दोनों पाथवे से, मेजरली बाय एपोप्लास्टिक। प्रॉब्लम आती है एंडोडर्मिस में जाके। एंडोडर्मिस में आप जानते हो ट्रैफिक हवलदार कैस्पेरियन स्ट्रिप्स है, सुबेरिन की बनी हुई, जो वाटर के लिए इम्परमिएबल है। अब वाटर एपोप्लास्टिकली नहीं जा सकता, डेड पार्ट से नहीं जा सकता, वहां तो कैस्पेरियन स्ट्रिप है, अब उसे अंदर घुसना ही पड़ेगा, यानी एंडोडर्मिस के आगे का सफर जो है वो सिम्प्लास्टिक ही होता है। फिर पेरिसाइकिल क्रॉस होगी और जाइलम में पहुंच जाएगा। अब फिर से वो ट्रांसपिरेशन पुल और रूट प्रेशर से चढ़ेगा, जो हम डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। So this is all about the absorption of water from soil till the xylem and then ascent, water movement up the plant. अब आइए हम समझते हैं मिनरल्स की क्या कहानी होती है, ध्यान से सुनिएगा। मिनरल्स मैंने बता दिए पैसिवली भी एब्जॉर्ब होते हैं, सम ज्यादातर एक्टिवली एब्जॉर्ब होते हैं क्योंकि मिट्टी में आयंस फॉर्म में है नंबर वन, और नंबर टू मिट्टी में कॉन्सेंट्रेशन कम रहता है, यानी दोनों तरह से एब्जॉर्ब होते हैं। मिनरल वाटर के साथ साथ जाएंगे और जाइलम तक पहुंचेंगे। जाइलम के थ्रू ही मिनरल्स चढ़ते हैं, ट्रांसपिरेशन पुल, वही जो ट्रांसपिरेशन स्ट्रीम है उसके कारण से। साइंटिस्ट ने रेडियो एक्टिव मिनरल्स को एक्सपेरिमेंट करके बताया है, प्रूव किया है कि मिनरल आयंस मोस्टली कहां से जा रहे हैं, जाइलम के से जा रहे हैं पानी के साथ। अब होता क्या है स्टूडेंट्स, ये मिनरल्स मिट्टी से रूट में आए, रूट्स अल्टीमेटली जाइलम में पहुंचे, जाइलम से ऊपर चढ़े, ऊपर चढ़ के जहां जहां इनकी जरूरत है चीफ सिंक्स, वहां इनकी अनलोडिंग कर दी जाएगी। कैसे अनलोडिंग करेंगे, कहां अनलोडिंग करेंगे, मिनरल की कहां जरूरत है, अपाइकल और लेटरल मेरिस्टेम क्योंकि वो डिवाइडिंग सेल्स हैं, young leaf, young fruit, young flower, young seed. मैंने क्या कहा, meristem, apical, lateral, young leaf, developing flower, fruit, seed and other storage organ, अगर कहीं पे स्टोर होना है। अनलोडिंग कैसे होगी, डिफ्यूजन से भी हो सकती है अगर वहां पे कम है तो हाई टू लो, और एक्टिव भी हो सकती है अगर ऑलरेडी वहां पर भरे हुए हैं ज्यादा तो लो टू हाई। अब एक बात समझो, कुछ मिनरल्स मोबिलाइज हो सकते हैं जैसे sodium, sorry nitrogen, potassium, phosphorus, Magnesium, N P K M G, nitrogen, phosphorus, potassium and magnesium, ये मोबिलाइज हो सकते हैं। ये मिनरल न्यूट्रिशन में भी आप पढ़ते हो। ये मोबिलाइज होते हैं मतलब ओल्ड लीफ से न्यू लीफ में चले जाएंगे, तो ओल्ड लीफ झड़ने के पहले मिनरल को पहुंचा देती है न्यू लीफ पे, इसीलिए डेफिशिएंसी सिम्टम पहले ओल्ड लीफ पे आता है अगर इनकी कमी होती है मिट्टी में, क्योंकि न्यू लीफ को ओल्ड लीफ से मिल जाता है। याद आया ना? कुछ मिनरल्स इमोबाइल हैं, वो कहते हैं हम अपनी पत्ती नहीं छोड़ेंगे, पत्ती मर जाए हम उसके साथ ही मिट्टी में गिर जाएंगे, फिर बैक्टीरिया फंजाई हमें डिकम्पोज करेंगे, तब हम वापस मिट्टी में आएंगे, फिर पेड़ की जड़ हमें एब्जॉर्ब करेगी। इमोबाइल, कास, कास मतलब कैल्शियम और सल्फर, ये इमोबाइल हैं, ये ओल्ड के ओल्ड में ही रहेंगे, न्यू को ओल्ड से नहीं मिलते, न्यू वाली को तो मिट्टी से ही खींचने पड़ते हैं जड़ को, इसीलिए इनके डेफिशिएंसी सिम्टम पहले न्यू में आते हैं। ये सब आप मिनरल न्यूट्रिशन में भी पढ़ते हो, बड़ा ध्यान से सुनिएगा। मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर के अंडर वहां पर सल्फर को इमोबाइल लिखा है और इस चैप्टर में transport in plants में सल्फर को मोबाइल लिखा है। सल्फर 100% इमोबाइल है, कास। ठीक है, इतना क्लियर हो गया, अच्छे से समझ आ गया। तो ये हमने मिनरल्स की बात कर ली। इसी तरह अगर डेसिडुअस पेड़ है जहां पतझड़ आता है, उसके पहले भी मिनरल्स पहुंचा दिए जाते हैं, स्टोर करवा दिए जाते हैं ताकि वेस्ट ना हो। अब आ जाते हैं हम फ्लोएम ट्रांसपोर्ट पर। इतना सबको क्लियर है? चलिए alright students, so phloem transport पढ़ने के पहले हम ये समझ लें कि जो ट्रांसपिरेशन है वो एक बहुत जरूरी, इसे नेसेसरी ईवल कहते हैं। बुरी चीज तो है, पानी भाप बन के 99% से ज्यादा उड़ रहा है, लेकिन जरूरी है। क्यों? नंबर वन, अगर ये ट्रांसपिरेशन नहीं होगा तो ट्रांसपिरेशन पुल नहीं होगा तो वाटर मिनरल एब्जॉर्ब नहीं होंगे, और इसी ट्रांसपिरेशन के कारण जो पानी भाप बन के उड़ता है, लीफ का सरफेस 10 से 15 degree, 10 to 15 degree Celsius cool down होता है। So it is very very important. इसके अलावा एनसीईआरटी में कुछ बातें लिखी हैं जो हम फोटोसिंथेसिस में डिटेल में पढ़ते हैं। सी फोर पेड़ सी थ्री की तुलना में डबल खाना बनाते हैं, हाफ ही पानी का लॉस करते हैं, मोर एडवांस्ड होते हैं। आइए फ्लोएम ट्रांसपोर्ट पे। फ्लोएम के थ्रू क्या क्या ट्रांसपोर्ट होगा, हमने बात की सुक्रोज, अदर शुगर्स, घोल बना के, सैप बना के, यानी थोड़ा पानी इनके साथ मिक्स होगा, पानी ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, ट्रांसपोर्ट तो जाइलम से ही होगा, अभी सीखेंगे अपन। इसके अलावा हार्मोन्स भी इसके थ्रू ट्रांसपोर्ट होंगे और कुछ मिनरल न्यूट्रिएंट्स भी ट्रांसपोर्ट होंगे। हमने इसे बाय डायरेक्शनल या मल्टी डायरेक्शनल कहा था, क्यों कहा था समझो। कई बार स्टूडेंट्स ये समझते हैं कि रूट तो नीचे से ऊपर लेके जा रही है पानी को, मिनरल्स को, पर पत्ती से नीचे भी आता है रूट की तरफ और ऊपर भी आता है, इसीलिए बाय डायरेक्शनल बोलते हैं। ये एक रीजन है, पर मेन रीजन क्या है उसे समझिए। नॉर्मली लीफ से रूट में आता है नीचे खाना, और ऊपर भी जा सकता है, स्टेम, फ्लावर, जहां जहां पर भी, सब जगह जा सकता है। पर मान लीजिए कि पतझड़ आया, पत्तियां झड़ने वाली हैं, अब तो खाना बनेगा नहीं, तो जड़ को खाना मिलेगा नहीं, रूट को, तो ये तो भूखी मर जाएगी, तो ये तो पेड़ मर जाएगा। तो होता क्या है, लीफ खूब सारा खाना बना के रूट में पहुंचा देती है, रूट खाना स्टोर कर लेती है। अब पतझड़ खत्म हो गया, अब बाहर आई अर्ली स्प्रिंग। अर्ली स्प्रिंग में बड्स कलियां खिलेंगी, अब उन्हें खाने की जरूरत है, तो रूट में जो नीचे खाना स्टोर्ड है वो ऊपर आएगा। नॉर्मली लीफ से रूट में आ रहा था, अर्ली स्प्रिंग में रूट से बड्स में आएगा। यानी सीजन पे भी डिपेंड होगा, प्लांट की नीड पे भी डिपेंड होगा फूड का ट्रांसपोर्ट। इसका ये मतलब है बाय डायरेक्शनल होने का। अब फ्लोएम के ट्रांसपोर्ट को एक्सप्लेन करते हैं मास फ्लो या प्रेशर फ्लो हाइपोथेसिस से, आइए समझिएगा, बहुत आसान है। सीव ट्यूब आपने एनाटॉमी में पढ़ा है, सीव ट्यूब सेल में के थ्रू ट्रांसपोर्ट होगा, उसकी बहन है companion cell, longitudinal common wall से अटैच्ड है। हमें पता है कि सीव ट्यूब के अंदर न्यूक्लियस नहीं है, कंपेनियन सेल का न्यूक्लियस सीव ट्यूब को कंट्रोल करता है। सीव ट्यूब के अंदर बड़ा सा वैक्यूल है जहां खाना भरेगा, पेरिफेरल साइड में साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस नहीं है। और सीव ट्यूब में हम जानते हैं छेद होते हैं, छलनी जैसे सीव प्लेट्स होते हैं। नाउ सीव ट्यूब के एडजेसेंट बगल में कंपेनियन सेल है और कंपेनियन सेल के बगल में मीजोफिल टिश्यू जहां पे खाना बनता है वो है। और इस फ्लोएम के बगल में पैरेलली जाइलम की वेसल है जहां पानी है। तो mesophyll, companion cell, sieve tube और जाइलम, सीक्वेंस समझ आया। अब मीजोफिल सेल में फोटोसिंथेसिस हुआ, उससे ग्लूकोज बना, ग्लूकोज और फ्रक्टोज ने जुड़ के सुक्रोज बनाया। ये सुक्रोज पहले कंपेनियन सेल में लोड होगा, फिर वहां से सीव ट्यूब में आएगा। ये एक्टिव लोडिंग है, हमेशा फ्लोएम में ज्यादा है सुक्रोज तो low to high active loading है। जैसे ही सॉलिड ज्यादा आया, प्यासे कौए, सॉलिड बढ़ा, पानी की कमी हुई, डीपीडी बढ़ा, वाटर पोटेंशियल कम हुआ, तो जाइलम से पानी खिंच के आ गया सीव ट्यूब में। फिर सुनो, एक्टिव लोडिंग हुई शुगर की, यानी सॉलिड आया सीव ट्यूब में, सॉलिड आया यानी कि वाटर पोटेंशियल कम हो गया, पानी की कमी हो गई, डीपीडी बढ़ गया, कमी बढ़ गई, प्यासे कौए बढ़ गए, सॉलिड बढ़ गए, तो उन्होंने बगल वाली जाइलम से पानी खींच लिया। जैसे ही पानी खींच लिया, घोल बना, इस घोल ने प्रेशर डाला दीवार पे, टर्गार प्रेशर बढ़ गया, ओपी बढ़ गया सॉलिड आने से, और ये खाना नीचे धक्के से आ गया। हाई टर्गार प्रेशर या high osmotic pressure to low OP आ गया। फिर वही होगा, फिर नीचे खाना आएगा, नीचे सॉलिड बढ़ेगा, पानी कम होगा, फिर पानी का घोल इसमें आ जाएगा। करते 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 ये खाना फाइनली पहुंच गया जहाँ पे सिंक है, वो तो सोर्स था मीजोफिल सेल, सिंक जहाँ इसकी जरूरत है, वो सिंक रूट भी हो सकती है, स्टेम की टिप भी हो सकती है, फ्लावर फ्रूट कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे अब हम वापस से सुक्रोज को उस सिंक में पहुंचाएँगे। अनलोडिंग ये भी एक्टिव है, यानी हमेशा सिंक में ऑलरेडी खाना खूब पड़ा रहता है, तो लोडिंग भी एक्टिव है, अनलोडिंग भी एक्टिव है। जैसे ही सॉलिड सीव ट्यूब से बाहर गया, पान सॉलिड की कमी हुई सीव ट्यूब में, यानी पानी की एक्सेस हुई, तो पानी वापस जाइलम में चला गया। तो जाइलम से फ्लोएम, फ्लोएम से जाइलम में पानी घूम रहा है, पर चढ़ता तो ऊपर जाइलम में ही है जो दूर दूर पहुँचाया जाएगा। इसे बोलते हैं मास फ्लो या प्रेशर फ्लो हाइपोथेसिस, यानी जहाँ सोर्स है वहाँ पर हमेशा प्रेशर ज्यादा है, जहाँ सिंक है वहाँ प्रेशर कम है। हाई टू लो प्रेशर खाना जा रहा है, धक्के से खाना जा रहा है, सैप बन के खाना जा रहा है, ये इसका मतलब है। अब आइए इस चैप्टर को एंड करते हैं गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट से, जिस पर भी पीवाईक्यू रिसेंट ईयर्स में आया हुआ है। स्टूडेंट्स, मालपीगी साइंटिस्ट जी ने क्या किया, उन्होंने एक पेड़ की बार्क की एक रिंग निकाल दी up to depth of phloem. आप जानते हो एनाटॉमी में आपने पढ़ा है कि बार्क का एक नॉन टेक्निकल टर्म है बार्क, वस्कुलर कैम्बियम के बाहर जो भी है, यानी फ्लोएम भी बार्क में आता है। तो अगर मैंने फ्लोएम तक पूरी बार्क निकाल दी है, यानी मैंने फ्लोएम निकाल दिया, अब समझो सपोज मैंने इस एरिया में फ्लोएम निकाल दिया, नीचे तो फ्लोएम जाइलम अभी सब है, ऊपर जाइलम है, जाइलम नहीं निकला है, तो होगा क्या, ऊपर से जब खाना नीचे जा रहा होगा तो यहाँ का फ्लोएम तो गायब है, इधर का फ्लोएम गायब है, यानी इधर से खाना इधर तो आएगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो मैंने बार्क निकाल दी, तो वो खाना ऊपर इकट्ठा होता रहेगा तो वहाँ स्वेलिंग आ जाएगी। तो जहाँ से बार्क निकाली उसके अपर साइड पे स्वेलिंग आ जाती है, और धीरे धीरे कर कर क्योंकि नीचे वाले पार्ट को खाना नहीं मिल रहा, वो मरने लग जाएगा। और जब वो मरने लग जाएगा, रूट्स मरने लग जाएँगे, तो धीरे धीरे फिर पानी का एब्जॉर्प्शन भी नहीं होगा, पूरा ही पेड़ मर जाएगा। इसे गर्डलिंग एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। गर्डल मतलब एक ring of bark up to depth of phloem निकाला। इससे उन्होंने बताया था कि food is translocated through phloem, पर उन्होंने ये बोला था कि यूनिडायरेक्शनली फ्लो करता है ऊपर से नीचे। बाद में ये प्रूफ हुआ कि नहीं, वो बाई डायरेक्शनल है। So with this students we complete the podcast revision of transport in plants. I hope आपका पूरा चैप्टर रिवाइज हो गया है, मुट्ठी में आ गया है। मिलते हैं अगले सीरीज में। Till then a very happy learning and God bless you my dear students. Thank you.